वाइजन हाउस फ्रीस्टैल चेस्ट गॉट चैलेंज में पांचवे स्थान के मुकाबले के लिए विश्व चैंपियन डिंग लीरेन के सामने हैं अली रेजा फिरोजा अब तक अली रेजा फिरोजा का यह टोनमेंट अच्छा ही गया है बस मैगनस कालसन से उन्हें क्वाट अध्याइज फार पर उसा सबद्र जरूर है लेकिन 960 है मौरों की स्थिटी अलगलाग कियो यहां पर उनका हाथी है वहाँ पर तो एक शायद उनकी सोच इया है कि हाथी से सपोर्ट करते हुए जो महरा चलेंग सी स्थान के सी statिती में मैगनस कालसन ने जीफोर करके सबस् सब्सक्राइब करते हुए और सेंटर पर मजबूती से D5 खेलते हुए अली रेजा फिरोजा के लिए टूर्णामेंट मुस्किलों से भरा नहीं रहा है जब कि दिंग के लिए अपोजेट रहा है नाइट E3 खेलते हुए दिंग लिए और कभी कभी सिस्थिती में महरों को पह पहले निकालना मुसीबत भी लेकर के आता है क्योंकि प्यादों से आपको उसको कहा जाएंगे किस जगह जाएंगे यह अच्छे से अनलैसिस करना होता है खेर मैच में क्या हुआ है नाइट E3 नाइट G6 नाइट G3 और अब अली रेजा F4 करते हुए आप अगर E4 लेकर के अरे उन्होंने एक अलगी चाल खेली है नाइट E7 खेलते हुए क्वीन से नाइट पर अटाक कर दिया है और डिंग ने क्वीन H4 खेल दिया है इस पोजिशन पर और अली रेजा ने बिन्ना समय गवाय यहां पर G5 खेला है और दिक्कत यह है कि दिक्कत हो गई है सपोर्ट की कुण इंटू G5 आप पॉन तो मार लेंगे लेकिन रुक F5 और ओपनिंग की शुरुवाती साथवी आठवी चाल पर इंडिंग ली रेन को महरे का नुकसान होता हुआ क्वीन G4 खेला है उन्होंने यहां पर अली रेजा यहां पर रुक इंटू H5 मारते हुए मार लिया है लेकिन वो थोड़ी देर में रीकवर भी हो जाएगा फिलाल F4 के पॉन पर भी अटैक है बिशप यहां पर खेलते हुए C4 पर और बिशप यहां पर कुईन से मारा जा सकता था लेकिन शायद यहां पर अलग खेला है डिंग ली रेन ने यहां पर नाइट F4 मा लिया यहां पर अली रेजा फिरोजा ने ओके बिशप D4 से निकलता हुआ रुक पर अटैक करता हुआ अब देखते हैं रुक के लिए कौन सी जगह ढूडते हैं यहां पर अली रेजा अली रेजा ने रुक जो है वो A5 लेकर के गए हैं और फिलाल साथ पॉन है बोड पर इस्तिती जो है वो डिंग के लिए मुस्किल होती जाएगी और अली रेजा के लिए अच्छी यहां पर रुक को लाते हुए डिंग रुक D1 लाते हुए और अली रेजा के लिए चुनौती है डेवलपमेंट कम्प्रीट करना है पहले अब उन्होंने खेला है बिशप C7 प बिशप इंटू उन्होंने मार लिया है H7 और यह कौन पॉन की बढ़त बनाते हुए तीन पॉन अफ है इस करेंट पोजीशन पर अली रेजा बिना कोई चिंता के यहां पर लॉंग कैसल करते हुए जैसे उन्हें पता है कि वो रिकवरी तो कर ही लेंगे यहां पर बिशप बापस आता हुआ D3 के स्क्वेर पर और इस बार डिंग खुद एक्शेंज करना चाह रहे हैं क्योंकि शैद उनको पास्ट पॉन से कुछ उम्मीद है लेकिन अली रेजा यहां पर कुईन खिलते हुए F7 पर ताकि एक्शेंज करने के बाद उनका कुईन जो बहतर इस्तिति में आए नाइट यहां पर H3 हटते हुए डिंग ली रेन और क्या प्यादों से कुछ कमाल दिखा सकते हैं यहां पर बिशप इंटू D3 मारते हुए एक्शेंज करते हुए अली रेजा और सवाल है कि आप किस से मारेंगे पॉन इंटू D3 यहां पर मारा आकरमण जो है उसकी संभावना बहुत जादा है नाइट G5 खेलते हुए डिंग ली रेन और यहां पर अली रेजा ने क्वीन G6 खेला है और नाइट क्यू पर एक और अटैक किया है पर अली रेजा यहां पर टाली रेज आते हुए यहां पर फ्फाइफ बिशब़ पर आकरमण करते हुए नाइट इंटू हक, अब ह्फ्वर का, यहां पर C4 खेला है डिंग ली रेन ने so now oh knight d5 पर आते हुए क्योंकि आप अगर pawn से मारेंगे तो यहाँ पर knight into d4 आ रहा था तो यहाँ पर एक good move खेला उनोंने और यहाँ पर finally जो है कुछ अलग तरीके से जो है वो game आगे बढ़ सकता था लेकिन यहाँ पर देखते हैं क्या हुआ है और फिलाल current position जो है वो कुछ इस तरीके से हो चुकी है knight d5 पर उनोंने pawn से मारा है और d4 पर bishop को मार लिया यहाँ पर अब c6 पर exchange करते हुए डिंग ली रहे हैं लेकिन दिक्कत की बार डिंग के लिए यह है कि जैसे जैसे महरे कम होते जा रहे हैं उनके पास कोई खास तरह का अक्रमण नहीं है और जहां पर तीन पॉन एक्स्ट्रा है वो पॉन आगे बढ़ने ही पा रहे हैं तो देखना होगा क्या होगा queen e4 पर रखा है exchange करने के लिए और यहाँ पर देखना होगा कि को और अब अली रेजा यहाँ पर देखते हैं कि मुव का चुनाओ करते हैं अली रेजा queen h2 अंदर आते हुए और एक तरह से चुनाओती देते हुए कि आपको मारना है तो घोड़ा मार लीजे लेकिन उसके बाद आपकी सहमात की तयारी लगी होगी हो यहाँ पर रजाइन कर दिया डिंग ली रेन ने हार मान ली है क्योंकि उनके राजा किसी थी बेहत खराब थी आने वहले समय मैच 4 जी टू पहुंच भी जा सकते थे और अली रेजा को यह पोजीशन सम अच्छे से पकड़ में उन्होंने बना ली थी डिंग की यह एक और हार और विश्व चैंपियन की समस्याएं जो है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही है